Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार, IT व सोशल मीडिया विभाग प्रदेश की गतिविधियों को प्रतिदिन आपके समक्ष लाता है। आपके फीडबैक के आधार पर अपने मंत्री, अपने चुने हुए नुमाइंदों के कार्य, कार्य क्षेत्र और कार्य प्रणाली को समझने का ये एक प्रयास है। इस कड़ी में जो केबिनेट minister हैं हरियाणा सरकार में, उनसे जानेंगे उनकी कार्य, कार्य क्षेत्र और कार्य प्रणाली के बारे में। आपका बहुत बहुत स्वागत है कविता जी। आपसे पहला सवाल है, आप दूसरी बार विधायिका बनी हैं, पहली बार और दूसरी बार में क्या डिफरेंस महसूस करती हैं?
निश्चित रूप से पहली बार में और इस बार में बहुत बड़ा डिफरेंस है, क्योंकि पहली बार आ, कुछ हालात ऐसे बने आ, कि मुझे राजनीति में आना पड़ा, चुनाव लड़ना पड़ा और उसके बाद मैं विधायक बनी। और विधायक भी मैं ऐसी पार्टी की बनी आ, कि जो विपक्ष में थे और विपक्ष में भी हम लोग केवल और केवल चार विधायक थे। और दूसरी बार जब मुझे मौका मिला और निश्चित रूप से bharatiya janata party की पूर्ण बहुमत की सरकार बनी और आज मैं कैबिनेट मंत्री के पद पर हूँ। तो एक बहुत बड़ा डिफरेंस पहली बार में और अब में यही था कि विपक्ष के विधायक रहते हुए मुझे काम करने का अवसर मिला और एक अब सरकार के सरकार का हिस्सा बनकर मुझे काम करने का मौका मिला। तो डेफिनेटली पिछली बार में हमें लोगों की समस्याओं को अच्छे से जानने समझने का अवसर मिला। पाँच सालों के अंदर हमने रूट तक जाकर लोगों की जो समस्याएं होती हैं, जो उनकी रोज़मर्रा से जुड़ी हुई होती हैं या जो विकास को लेकर समस्याएं होती हैं, उनको हमने जाना समझा। तो उसका लाभ हम लोगों को अब सरकार में रहते हुए मिला कि कैसे हम लोगों की जो समस्याओं को सुलझाते हुए, उनके जीवन स्तर को ऊपर उठाते हुए या Haryana के अंतर्गत किस तरह का विकास होना चाहिए, उसको समझने में हमें हेल्प मिली और उसका लाभ भी हम लोगों को मिल रहा है। और उसी हम लोगों का जो लास्ट हमारी जो प्रैक्टिसेस रही, जो लोगों से जुड़ाव रहा, जो प्रदेश की समस्याओं को समझने का जो हमारा एक अनुभव रहा, आज वर्तमान के अंतर्गत हम सरकार में रहते हुए उस तरह की नीति निर्धारण के अंतर्गत हम उस अनुभव को लाते हुए ज़्यादा प्रैक्टिकल हम लोग पॉलिसी बनाते हुए इम्प्लीमेंट करते हुए हम लोगों तक आसानी से पहुंच पा रहे हैं।
प्रदेश की जनता आपसे आपकी दिनचर्या के बारे में जानना चाहती है। आप बिजी रहती हैं, मंत्री हैं, तो कैसे सामंजस्य बैठा पाती हैं?
देखिए, हमारा ये पूरा प्रयास रहता है कि आ, क्योंकि दिन के चौबीस ही घंटे होते हैं, हफ्ते में सात दिन होते हैं, और जिस हिसाब से आज का जो हमारा शेड्यूल्ड हो गया है, ना केवल हम लोगों का या लोगों के पास जो मीन्स ऑफ अवेलेबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा है, कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, ट्रांसपोर्ट बहुत ईजी है, हैंड टू हैंड हमारे पास मोबाइल है। सो हम लोगों का ये प्रयास रहता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से जुड़े रहें। तो इसके लिए हम लोगों ने एक अपना जो शेड्यूल भी है मॉर्निंग का हमारा, वो हम लोग अर्ली राइज़र रहती हूँ मैं। मैक्सिमम सिक्स ओ क्लॉक मेरा लास्ट रहता है कि हम लोग अपना वेकअप हो जाते हैं, बेड को छोड़ देते हैं। तो छः से साढ़े सात बजे तक का टाइम हम लोगों का अपना पर्सनल आपका मॉर्निंग वॉक का शेड्यूल है या थोड़ा योगा करनी है। उसके बाद आप तैयार होने के बाद, आ, क्योंकि शेड्यूल भी हमारा डेली टू डेली चेंज होता रहता है, सो उसमें हमारा ऑफिस वर्क भी आ जाता है, पब्लिक डीलिंग भी आ जाती है, या हमारा पार्टी संगठन से जुड़ा हुआ कोई काम है या सरकार से जुड़ा हुआ कोई काम है, तो उसके हिसाब से हम लोग अपना शेड्यूल सेट करते हैं कि हम लोगों के आज पब्लिक के बीच में रहना है या किसी दूसरे ज़िले में जाना है या संगठन का कोई काम करना है या हमारा ऑफिस वर्क रहता है। सो बेसिकली हम लोग सिक्स ओ क्लॉक के बाद रात्रि हमारा साढ़े दस या ग्यारह बजे तक हमारा डे का शेड्यूल रहता है। उस बीच में हम लोग सभी कामों के बीच में सामंजस्य बनाने की एक कोशिश करते हैं और कोशिश यही रहती है कि हम लोग अपना हंड्रेड परसेंट दे पाए ताकि लोगों को दिक्कत ना हो या हमारे डिपार्टमेंट से जुड़े काम सफ़र ना करें, या अगर इस बीच हमारे को कोई दूसरे दायित्व दिए जाते हैं सो हम उसको निभाने के अंदर भी अपनी कंपैटिबिलिटी को वो बना सकें।
Bharatiya Janata party संगठन आधारित पार्टी है। आप संगठन और सरकार में कैसे सामंजस्य बैठा पाती हैं समय के हिसाब से?
देखिए, निश्चित रूप से क्योंकि विपक्ष में रहते हुए ये काम बहुत आसान था, क्योंकि हमारे पास एक भरपूर समय होता था कि हम लोगों को केवल जनता के बीच में रहना है, जनता के हकों की आवाज़ के लिए विधानसभा में आवाज़ उठानी है, या हम पार्टी को कैसे आगे उठाना है या पार्टी को लोगों के बीच में लेकर जाना है, या संगठन, हमारी जो पार्टी का संगठन है उसकी क्या नीतियां हैं, कैसे लोगों तक बीच में जाना है। और आज जब हम सरकार में हैं तो हमारे पास दायित्व डबल हो गए हैं। उसमें एक साथ हमें अपने सरकार का विज़न भी दिखाना है, अपनी ये भी दिखाना है कि सरकार कैसे काम कर रही है, उसके साथ साथ लोगों की अपेक्षाओं पर खरे करते हुए लोगों के बीच में भी रहना है, लोगों की समस्याएं भी दूर करनी है। और उसके साथ साथ क्योंकि bharatiya janata party विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है और उसका खुद का एक अपना विज़न है जो ये बात रखती है कि सबका साथ सबका विकास करना है, अंतिम व्यक्ति तक हमें कैसे पहुंचना है। और दूसरी उसके साथ सबसे बड़ी बात ये भी है कि कोई भी सरकार बिना संगठन के वो अधूरी है। सो एक दोनों के बीच में जब तक सामंजस्य नहीं होगा, क्योंकि संगठन एक तरह से मैं समझती हूँ कि सरकार का एक बैकबोन की तरह से काम करती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, सो वो बहुत ज़रूरी है। तो हमारा प्रयास यही रहता है, क्योंकि हम सरकार में हैं, अब हम सत्ता में हैं, क्योंकि bharatiya janata party की एक सरकार है। सो बेसिकली जो हम लोग एक प्लानिंग करते हैं कि हमारे संगठन के कोई भी प्रोग्राम होते हैं, चाहे वो मंडल स्तर के हैं या बूथ स्तर के हैं या हमारे प्रशिक्षण शिविर हैं, क्योंकि bharatiya janata party की एक सोच यही है कि वो कार्यकर्ताओं की पार्टी है, वो एक डिफरेंस के साथ काम करती है, वो बूथ लेवल तक पहुंचती है। तो उस हिसाब से हमने कुछ अपने स्ट्रेटजी सेट की हुई होती है कि हमने सपोज़ मंडे टू थर्सडे तक हम लोगों को कि चंडीगढ़ रहना है। चंडीगढ़ में हमें ऑफिस वर्क के साथ रहते हुए उसके बीच में हमारे जो संगठन से जुड़े हुए लोगों के अगर कोई प्रॉब्लम्स हैं हमें उसको भी सॉर्ट आउट करना है। और जो बाकी के हमारे जो तीन दिन बच जाते हैं उसके अंदर तीन दिन के अंदर हम लोग अपने हलके के अंदर जाना, उसके अंतर्गत हमारे जो संगठन है उसके दौरान उस मीटिंगों को करना, लोगों के बीच में भी रहना, या किसी अन्य ज़िले के अंदर हमें जाना है या संगठन ऐसी हमारी जिम्मेवारी तय करता है तो उसके अंदर हम वहाँ पर पहुँचने का वो काम करते हैं। बेसिकली हमारा कहने का ये प्रयास रहता है कि हमारे बीच में सरकार और संगठन के बीच में दूरी ना रहे। उसके अलावा ये हमारे पर्सनल के अलावा सरकार ने भी कुछ ऐसी तय की हुई है चीज़ें कि जिससे कि हम संगठन के लोगों से हमारा तालमेल बना रहे। हमारा सेक्टर चंडीगढ़ के अंदर भी अलग से एक कार्यालय भी स्थापित किया गया है, जहां पर अलग-अलग दिन अलग-अलग मंत्रीगण वहां पर जाकर बैठते हैं और जहां पर संगठन के जुड़े हुए लोग आकर अपनी समस्याओं को रखते हैं, और तो उसके हिसाब से भी हम लोग अपना काम करते हैं। सरकार ने अपने स्तर पर भी कुछ सिस्टम बनाए हैं और हमने इंडिविजुअली भी अपने सिस्टम बनाए हैं कि कैसे हम लोग संगठन से वो कनेक्ट रहें। तो निश्चित रूप से आज हमारे कार्यकर्ता हैं जितने भी जुड़े हुए, कि हम खुद भी एक कार्यकर्ता है, यही रहता है कि सरकार और संगठन के बीच में कोऑर्डिनेशन रहे। और आप देखेंगे भी कि आज Haryana में जो हमारे कार्यकर्ता हैं, बेसिकली मैं अपने से लेकर बता सकती हूँ कि आप सोनीपत के अंदर हमारा बहुत अच्छा एक कनेक्शन बना रहता है। और मेरे साथ एक दूसरी फेवरेबल चीज़ ये भी रहती है क्योंकि जिस बैकग्राउंड से मैं आई हूँ और जैसे मुझे अवसर दिया पार्टी ने, पार्टी ने अपना मुझे 2009 के अंदर विधायक बनाया, तो उससे मेरे जो जीवन साथी हैं श्री राजीव जैन जी, वो वर्तमान में हमारे प्रदेश का मीडिया प्रभारी देखते हैं और bharatiya janata party के उपाध्यक्ष भी रहे हैं। सो हम लोग टू इन वन के रूप में काम करते हैं और यही कहा जाता है कि एक के बदले में हम डबल काम कर रहे हैं। सो हमारा बहुत इजी हो जाता है कि लोगों की समस्याओं को दूर करना, लोगों से कनेक्शन में रहना या जो हमारे कार्यकर्ता है उनके साथ कनेक्ट करना। सो मैं समझती हूँ कि आज अगर हम इंडिविजुअली मैं केवल अपने बारे में देखूँ तो हम लोगों का जो सिस्टम है वह बहुत ठीक बना हुआ है और हम कोशिश यही रहती है कि सरकार और संगठन के बीच में एक तालमेल वो बना रहे।
प्रतिदिन आपके ऑफिस में, आपके कार्य क्षेत्र में बहुत सी समस्याएं आती हैं, लोग प्रश्न करते हैं, उनका क्या मॉनिटरिंग सिस्टम है, उन्हें आप कैसे जवाब दे पाती हैं?
देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि सबसे पहले तो हम अपने कार्यकर्ताओं से और हलके के लोगों से, या क्योंकि अब क्योंकि मैं एक मंत्री भी हूँ तो निश्चित रूप से पूरे Haryana की समस्याएं हमारे पास आती हैं। तो हमारा सोनीपत के अंदर हमने अपना एक प्रॉपर अलग से अपना ऑफिस बनाया हुआ है और जब हम वीकेंड्स पे वहाँ पर जाते हैं, जो प्रॉब्लम्स हम लोगों को मिलती हैं, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल की प्रॉब्लम्स होती है, वो हम उनको वहीं की वहीं डिस्ट्रिक्ट पर ही उनकी मॉनिटरिंग के लिए, उनको परस्यू करने के लिए उनको कह दिया जाता है। और सबसे बड़ी ख़ास बात यह है कि हमने अपना पूरा स्टाफ सेटअप किया हुआ है कि हमने अपने कि कौन बंदा एप्लीकेशन को रिसीव करके आगे उनको फॉरवर्ड करेंगे, उनको फीडबैक लेंगे। उसके साथ जो भी हमें समस्या अपनी देता है, हम उनका मोबाइल नंबर ज़रूर लेते हैं। और ख़ुद ये हम लोगों की अपेक्षा नहीं रहती कि जिसकी समस्या है वो हमें मोबाइल फ़ोन करके वापस से पूछे। हमारा ये प्रयास रहता है कि उस काम का फीडबैक उस मोबाइल नंबर के माध्यम से हम उसे दें कि आपका काम हो गया है और अगर नहीं हुआ तो उसका रीज़न क्या है। और उसके साथ साथ हम लोगों ने अपनी चाहे फेसबुक के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से या हमारी ईमेल के माध्यम से भी हम लोगों से समस लोगों की समस्याओं से हम लोग जुड़ने का प्रयास करते हैं और उनको सुलझाने का भी हमारा पूरा सिस्टम बना रहता है। इसी तरह से विभाग के अंदर भी है हमारी हमारी जो उनकी समस्याएं आती हैं तो निश्चित रूप से उनको हम लोग देखते हुए, समस्याओं को पढ़ते हुए हम उनको कंसर्न ऑफिस तक पहुंचाने का भी काम करते हैं। अगर मेरे विभाग से समस्या संबंधित नहीं है, किसी दूसरे विभाग से संबंधित है, लेकिन क्योंकि उस एरिया की मैं minister हूँ तो बीइंग ए minister हमारे पास अगर वो समस्या आती है तो हम उनको कंसर्न डिपार्टमेंट तक पहुँचाने का भी वो एक काम करते हैं कि ताकि वो समस्या सही लेवल पर पहुंच जाए।
मेरा आपसे आखिरी सवाल है, कार्यकर्ता को आपके फ़ोन नंबर या संपर्क सूत्र का पता है, प्रदेश की जनता अगर आपसे संपर्क करना चाहे तो क्या संपर्क सूत्र है?
जी, हमारी एक ईमेल आईडी है जिसके थ्रू वो अपनी समस्याओं को भेज सकते हैं या वो समस्याओं का क्या निपटारा हुआ उसके थ्रू वो जान सकते हैं। U L B M H R Y at the rate Gmail dot com. So निश्चित रूप से उनकी समस्याओं का उस पर जवाब भी दिया जाएगा और जो समाधान होगा उस पर उसको बताया भी जाएगा। उसके अलावा अगर बात भी करना चाहता है तो हमारा एक कॉन्टैक्ट नंबर है seven five two eight nine seven five zero zero zero. तो उस पर भी संपर्क साध कर एक निश्चित समय के अनुसार तो वो बात करके अगर हम अवेलेबल होंगे तो मैं खुद भी बात करूँगी और नहीं तो हमारे स्टाफ का कोई भी एक मेंबर उस पर बात करके उनको जवाब दे सकते हैं। तो इस पर अगर प्रदेश की जनता चाहे तो वो संपर्क हमसे कनेक्शन एक बना सकते हैं।
आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी और डिपार्टमेंट का कार्यकर्ताओं में और पब्लिक में पॉजिटिव फीडबैक है।
आपसे ऐसी तरह हम चर्चा करते रहेंगे। आज की चर्चा के लिए बहुत धन्यवाद।
हाँ जी, नमस्कार, धन्यवाद।
ये एक प्रयास था bharatiya janata party IT व सोशल मीडिया विभाग द्वारा आपके चुने हुए नुमाइंदों, मंत्रियों व विधायकों की जानकारी को आप तक साझा करने का। इसी प्रकार आपके समक्ष हम जानकारियाँ लाते रहेंगे। धन्यवाद।